कॉंग्रिस नीता राहूल गांधी को लेकर इस वक्त एक बड़ी खबर सोशल मीडिया पर फैल रही है बॉलिवुट की एक हसीना ने राहूल गांधी संग शादी करने को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दे दिया है यहां सीना कोई और नहीं बलकि बाला फिल्म की वज़ा से सुर्खियों में आई यामी गौतम रही जैसा कि आप सब जानते हैं बाला फिल्म को काफी ज्यादा सफलता मिली यामी गौतम काफी ज्यादा खुश है लगतार इंटर्व्यू यामी गौतम के हो रही है और ऐसा ही एक इंटर्व्यू उनका हुआ जहां पर उनसे किया गया सवाल शादी को लेकर यामी गौतम से पूछा गया कि क्या सल्मान खान, राहुल गांधी, जस्प्रीद, बुमरा, रनवीर, कपूर इन में से किसी एक से शादी करने का अगर उन्हें मौका दिया जाए तो वो किस से शादी करेंगी यामी गौतम ने सल्मान खान से लेकर राहुल गांधी तक हर किसी को रिजेक्ट कर दिया ज्यादा तर लोग ये सोच कर बैठे थे कि राहूल गान्थी एक बड़ी पॉलिटिकल पर्सनालिटी है तो यामी गौतम उनका नाम लेंगी लेकिन यामी ने हर किसी को हैरान कर दिया यामी गौतम ने इस सीधे सवाल का जवाब इतने ज्यादा तेड़े धंक से दिया कि हर कोई हैरान रह गया हर कोई पूरी तरह से शौक्ट हो गया क्योंकि यामी ने कहा क्योंकि मैं लड़की हूँ तो क्या मैं शादी करने के लिए ही हूँ मेरा शादी करना जरूरी नहीं है और इतना कहकर यामी दूसरे सवाल की ओर बढ़ गई अब भगवान जाने यामी ने इतने सीधे सवाल का इतना तेड़ा जवाब क्यों दिया नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेगा की रिपोर्ट